जारी है। cm yogi adityanath के इस सुपरविजन को पूरा करने के लिए प्रशासनिक इकाइयां भी एड़ी से लेकर चोटी तक का जोर लगा रही हैं। इस वक्त मुख्यमंत्री ayodhya में मौजूद हैं। मेधावी छात्रों को टैबलेट की सौगात है। मिशन रोजगार पर योगी सरकार, एक रोजगार मेला, बड़ा रोजगार मेला यहां पर आयोजित हो रहा है, जिसमें सौ से ज़्यादा राष्ट्रीय बहुराष्ट्रीय कंपनियां शामिल हो रही हैं। पचास हजार युवाओं को रोजगार देने का लक्ष्य योगी सरकार का। और हमने देखा था जिस प्रकार से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जब लखनऊ में ज्वाइनिंग लेटर दिए थे तमाम नए अधिकारियों को, नवागत अधिकारियों को, तो उन युवाओं का साफ तौर पर यह कहना था कि जिस प्रकार से आपकी सरकार काम कर रही है, असली खटाखट तो ये है कि खटाखट एग्ज़ाम ट्रीट करवाए गए, खटाखट रिजल्ट आया और खटाखट ज्वाइनिंग दे दी गई। और इस बात को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी अपने उद्बोधन में एक युवा की इस बात का जिक्र उन्होंने अपने उद्बोधन के दौरान किया था। तो फिलहाल योगी आदित्यनाथ सरकार का पूरा लक्ष्य ये है कि युवाओं को के प्रदेश में, उनके अंचल में रोजगार दिया जाए। और इस वक्त मुख्यमंत्री उद्बोधन के लिए
माता की, भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे वंदे। प्रभु श्री रामलला के पावन धरा ayodhya धाम के आचार्य नरेंद्र देव कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय में आयोजित इस रोजगार मेला और प्रदेश के युवाओं के साथ ही जनपद ayodhya के युवाओं को तकनीकी दृष्टि से सक्षम बनाने के लिए स्वामी विवेकानंद तकनीकी सशक्तिकरण योजना के अंतर्गत टैबलेट और स्मार्टफोन वितरण के आज के इस बृहद समारोह में मंच पर उपस्थित प्रदेश के कृषि मंत्री श्री सूर्य प्रताप शाही जी, व्यावसायिक शिक्षा कौशल विकास एवं उद्यमिता विभाग के मंत्री श्री कपिल देव अग्रवाल जी, प्रदेश के खेल और युवा कल्याण विभाग के मंत्री श्री गिरीश यादव जी, प्रदेश के चिकित्सा स्वास्थ्य विभाग के मंत्री श्री मयंकेश्वर शरण जी, प्रदेश के खाद्य और रसद विभाग के राज्य मंत्री श्री सतीश चंद्र शर्मा जी, जिला पंचायत अध्यक्ष श्रीमती रोली सिंह जी, महापौर श्री गिरीशपति त्रिपाठी जी, माननीय विधायक श्री रामचंद्र यादव जी, माननीय विधायक वेद प्रकाश गुप्ता जी, माननीय विधायक अमित सिंह चौहान जी, पूर्व सांसद श्री लल्लू सिंह जी, भारतीय जनता पार्टी के जिला के अध्यक्ष श्री संजीव सिंह जी, महानगर अध्यक्ष श्री कमलेश श्रीवास्तव जी, पूर्व विधायक गोरखनाथ बाबा जी, कुलपति आचार्य नरेंद्र देव कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय प्रोफेसर विजेंद्र सिंह जी, और आज के इस कार्यक्रम में उपस्थित प्रमुख सचिव कार्मिक एवं नियुक्ति विभाग श्री एम देवराज जी, विश्वविद्यालय के सभी आचार्यगण, भारी संख्या में उपस्थित प्रदेश के मेरी युवा शक्ति के प्रतीक नौजवान साथियों, बहनों और भाइयों, आज मेरे लिए अत्यंत प्रसन्नता का क्षण है और युवाओं को तकनीकी दृष्टि से सक्षम बनाने के लिए स्वामी विवेकानंद सशक्तिकरण योजना के अंतर्गत टैबलेट और स्मार्टफोन वितरण के आज के इस कार्यक्रम में आपके बीच आने का अवसर प्राप्त हुआ है। मैं इस अवसर पर जिन नौजवान साथियों को अभी नियुक्ति पत्र और स्मार्टफोन वितरित हुआ है, उन्हें और जिन्हें इसके साथ ही वितरण होने वाला है, उन सभी को मैं हृदय से बधाई देता हूं, उनके उज्जवल में भविष्य की कामना करता हूं। बहनों और भाइयों, हमारा युवा हमारी प्रगति का मापक है, भारत की सशक्तिकरण का माध्यम है, उसकी धुरी है। और इसीलिए प्रधानमंत्री मोदी जी को जब कहा गया कि देश के अंदर जातिवाद की राजनीति है, आपका इसमें क्या कहना है, तो मोदी जी ने कहा कि मेरे लिए तो देश में केवल चार जातियां हैं। चार जाति को उन्होंने ज्ञान के रूप में कहा, ये भारत का मूल है और इसके सशक्तिकरण के लिए हमें कार्य करना है। इसमें उन्होंने कहा एक है गरीब की, दूसरा है अन्नदाता किसान की, तीसरा है युवा की, और चौथी जाति है आधी आबादी नारी की। यही चार जातियां हैं। गरीबी उन्मूलन की दिशा में जीरो पॉवर्टी के लक्ष्य को हम प्राप्त कर सके, डबल इंजन की सरकार इस पर कार्य कर रही है। अन्नदाता किसान समृद्ध हो, उसकी आमदनी बढ़े, कृषि और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, कृषि वैज्ञानिक और प्रगतिशील किसान मिलकर के इसके लिए प्रयास कर रहे हैं, उसके परिणाम आ रहे हैं। हमारा युवा तकनीकी दृष्टि से सक्षम बनकर के अपनी प्रतिभा और अपनी ऊर्जा का लाभ राष्ट्र निर्माण के प्रवर्तन अभियान प्रवर्तमान अभियान के साथ जुड़ करके कर सके, इसके लिए उस युवा को रोजगार मिले, उसको नौकरी मिले, उसका हम कौशल विकास कर सके, तकनीकी दृष्टि से सक्षम बना सके, इसके लिए सरकार के स्तर पर, डबल इंजन सरकार के स्तर पर निरंतर प्रयास हो रहे हैं। तो नारी सशक्तिकरण के लिए जो प्रयास किए जा रहे हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ से लेकर के लगातार अलग अलग क्षेत्र में जो प्रयास प्रारंभ हुए हैं, आज उसके परिणाम हम सबके सामने आ रहे हैं। बहनों और भाइयों, आज मैं उसी क्रम में आपके बीच आया हूं। आचार्य नरेंद्र देव जी के नाम पर स्थापित कृषि और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय आज विकास का एक मॉडल प्रस्तुत कर रहा है।
कृषि क्षेत्र की संभावनाओं को देश और दुनिया के सामने रख रहा है, नई नई तकनीकी जानकारी अन्नदाता किसानों को दे रहा है, उनकी आमदनी को बढ़ाने के लिए किए जाने वाले प्रयासों का जोड़ रहा है। तो साथ साथ युवा की क्या भूमिका हो सकती है, युवा की क्या आकांक्षाएं हैं, इन आकांक्षाओं को उड़ान देने के लिए पंख चाहिए और उस पंख देने के लिए रोजगार और टैबलेट वितरण के इस कार्यक्रम के साथ जोड़ने के लिए मैं और मेरे मंत्रीगण, मेरे सहयोगी मंत्रीगण आज आपके बीच में यहां पर उपस्थित हुए हैं। बहनों और भाइयों, कल मैं अंबेडकर नगर जनपद में था, मुझे बहुत अच्छा लगा। बृहद पैमाने पर वहां पर भी नौजवानों में अपार उत्साह था। आज तो इंद्र भगवान की कृपा हुई कि मौसम बड़ा शानदार है और आप इतने सुहावने मौसम में इस रोजगार मेले के साथ में यहां जुड़े हुए हैं। नीचे हो सकता है पानी होगा, लेकिन मौसम बाहर बहुत सुहावना है। लेकिन कल तो टेम्परेचर इतना ज्यादा था, पसीना फूट रहा था, लेकिन उस सब के बावजूद भी मैं देख रहा था कि युवाओं में अपार उत्साह था, अपार उत्साह वहां देखने को मिला और हजारों नौजवानों को रोजगार के, हजारों नौजवानों को टैबलेट वितरित किए गए, हजारों नौजवानों को ऋण वितरण का कार्यक्रम किया गया और वहां पर लोगों ने देखा है हमारी युवा ऊर्जा के पास कितनी प्रतिभा है, इन सब कार्यों को देखा गया। और आज मुझे इस कृषि विश्वविद्यालय में भी आने का अवसर प्राप्त हुआ। एक साथ यहाँ की तमाम परियोजनाओं का हम लोगों ने यहाँ पे लोकार्पण भी किया है और शिलान्यास भी किया है। इन योजनाओं के माध्यम से विश्वविद्यालय की भावी प्रगति को भी हम लोगों ने आगे बढ़ाने का काम किया है। और विश्वविद्यालय के लिए, यहाँ के लिए चाहे वह विभिन्न प्रकार की जो परियोजनाएं हैं, यहाँ के आंतरिक मार्गों का है, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के माध्यम से सीड प्रोसेसिंग यूनिट की स्थापना के लिए भी जो सहयोग किया गया है उसका भी लोकार्पण हुआ है। Modernisation of instructional fees form के लिए भी यहां पैसा दिया गया है। इसके साथ ही कृषि भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा जो कृषि विज्ञान केंद्र है सुल्तानपुर, कृषि विज्ञान केंद्र सुल्तानपुर के लिए भी धनराशि जो दी गई थी उसका भी लोकार्पण का कार्य संपन्न हुआ है। और कुछ कृषि स्नातकों के लिए बनने वाले छात्रावासों के लिए भी और आज शिलान्यास हुआ है। इस विश्वविद्यालय का अपना एक पैंतीस करोड़ की लागत का स्टेडियम, एक यहां पे ऑडिटोरियम बन सके, ऑडिटोरियम के लिए भी अगर अगली बार आपको आने का अवसर प्राप्त होगा तो बरसात हो या तूफान, आपके कार्य में कोई व्यवधान नहीं होगा। तब आप ऑडिटोरियम में बैठ करके आराम से अपना कार्यक्रम कर पाएंगे। इस प्रकार का एक ऑडिटोरियम यहां बनाया जा रहा है। इसके अलावा यहां पर अन्य तमाम प्रकार के कार्यक्रमों का भी शिलान्यास हो रहा है। इंटरनेशनल हॉस्टल का निर्माण के लिए भी, अन्य हॉस्टल के निर्माण के लिए भी यहाँ धनराशि उपलब्ध करवाने का कार्य किया जा रहा है, जिसके माध्यम से हम विश्वविद्यालय को आज के युवाओं की आकांक्षा के अनुरूप सक्षम बना सकें, उन सपनों को साकार करने वाला बना सकें, इसके लिए प्रयास प्रारंभ हुआ है। बहनों और भाइयों, विभिन्न कंपनियां, लगभग सौ कंपनियां आई हैं, जिन लोगों ने अपने स्टॉल विश्वविद्यालय के लिए अलग अलग सभागार में लगाए हैं और यहां बाहर भी लगाए हैं। वहां पर युवा जाएगा, अपनी रुचि और अपने अनुसार कार्य देखेगा, उसका इंटरव्यू होगा, उसके बाद उसे नियुक्ति पत्र जारी होकर के एक दिन उसे कंपनी बुलाएगी और फिर अपने यहां प्लेसमेंट देगी, एक पैकेज देगी। युवाओं के लिए एक अवसर होता है कि वह अपने ज्ञान को बेहतर तरीके से जमीनी धरातल पर, व्यवहारिक धरातल पर उन्हें इंप्लीमेंट कर सकें। इसके लिए वह जॉब करता है, इसके लिए उसको तमाम आवश्यकताओं की उन आवश्यकताओं की पूर्ति में अपने आप को सक्षम पाता है और इसलिए सरकार ने प्रयास प्रारंभ किया है। आज सरकार के इन्हीं कदमों का परिणाम है, जब सरकार सकारात्मक होती है, आपकी भावनाओं को समझने वाली होती है, तो बहनों और भाइयों, नौकरी की कमी नहीं होती है। याद करिए, आज से सात वर्ष पहले इसी उत्तर प्रदेश में क्या हालात थे। हर तीसरे दिन दंगा होता था, पर्व और त्योहार शांतिपूर्ण तरीके से नहीं मनाया जाता था, बेटी और व्यापारी दोनों की खत, दोनों की सुरक्षा खतरे में रहती थी, प्रदेश में माफिया राज और जंगल राज की स्थिति थी। पिछले सात वर्ष में प्रदेश ने अपना परसेप्शन बदला है। आज उत्तर प्रदेश सुरक्षा और कानून व्यवस्था का तो मॉडल बनाई है, देश के अंदर निवेश का ड्रीम डेस्टिनेशन के रूप में उभर करके दुनिया के निवेश को अपने यहां आकर्षित करने में सफल हुआ है। प्रदेश में जो निवेश आ रहा है, इसका परिणाम है कि हमने लाखों नौजवानों को नौकरी उनके गांव और उनके घर में देने में सफलता प्राप्त की है। एक करोड़ बासठ लाख से अधिक नौजवान इस निवेश के माध्यम से अब तक नौकरी और रोजगार प्राप्त किए हैं।
स्वरोजगार के लिए वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की योजना, विश्वकर्मा श्रम सम्मान और पीएम विश्वकर्मा की योजना, पीएम स्वनिधि की योजना, पीएम रोजगार की योजना जैसी तमाम योजनाओं के साथ ही प्रधानमंत्री मुद्रा योजना ने भी आर्थिक स्वावलंबन का मार्ग प्रशस्त किया है। और इन्हीं कार्यक्रमों की श्रृंखला में प्रदेश सरकार ने साढ़े छह लाख नौजवानों को सरकारी नौकरी देने में भी सफलता प्राप्त की है। आज मैं आपके सामने एक खुशखबरी और लेके आना आने आया हूं। अभी तेईस, चौबीस, पच्चीस और फिर तीस और इकतीस अगस्त को पुलिस भर्ती की प्रक्रिया हमारी आगे बढ़ रही है, जिसमें साठ हजार से अधिक नौजवानों को हम भर्ती करने वाले हैं। ये साठ हजार जो भर्ती होने वाली है, इतनी बड़ी भर्ती उत्तर प्रदेश के इतिहास में कभी नहीं हुई। और इस भर्ती के साथ एक और चीज जुड़ रही है कि बीस फीसदी सीटें इसमें ऐसी होंगी जिसमें केवल बेटियां भर्ती होंगी और उनकी भर्ती के लिए हम लोगों ने एक व्यवस्था बनाई है। मैंने कल भी कहा था, ये बेटियां इसलिए भर्ती कर रहे हैं जो सड़क और चौराहे पर किसी अन्य जगहों पर महिलाओं के साथ छेड़छाड़ करने वाले, बेटियों के साथ छेड़छाड़ करने वाले सौदों को भी ठिकाना लगाने का काम ये बेटियां कर सकें, इसके लिए हम उन्हें पुलिस की भर्ती में प्राथमिकता के साथ आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं। बहनों और भाइयों, एक तरफ मोदी जी बेटी पढ़ाओ बेटी बढ़ाओ के साथ आगे कार्य कर रहे हैं। मोदी जी ने नारी सशक्तिकरण वंदन अधिनियम के माध्यम से देश की संसद में और प्रदेशों की विधानसभाओं के लिए सुनिश्चित किया है कि उन्हें भी संसद में और विधानसभाओं में जाने का अधिकार मिलना चाहिए। देश की नई संसद का कोई अधिनियम पहला पारित हुआ तो मातृ शक्ति के लिए समर्पित नारी वंदन सशक्त शक्ति अभिनंदन का एक कार्य विधेयक था, नारी शक्ति वंदन अधिनियम था, जिसके माध्यम से उन्हें संसद में और विधानसभाओं में तैंतीस फीसदी सीटों पर भी चुन करके जाने का अधिकार प्राप्त हुआ। और दूसरी तरफ ये लोग हैं, कल मैं देख रहा था समाजवादी पार्टी के नेता का बयान में पढ़ रहा था, वो बोल रहे हैं वो बोल रहे हैं।